बढ़ी खबर है राइपूरस के सब उन्तरी बी यल संटोवस भी राइप्स बोगा इसके लाबारा संगथन अनल मत्री-बी पूर्पूर्ट बैठक जिसमें ये सभी बड़े नेता तीनों बड़े नेता शामिल होने जा रहे हैं और बीजेपी कॉर्प की बड़ी बैठक है क्या इसमें चर्चा होंगी ये जरूर जल्दी तस्वीर साफ हो जाएगी सौभाविक है कि नाकिवल चुनावी रणनीती बल बैठक में चर्चा हो सकती है जिसमें खुद ग्री मंत्री अमित शाह विजेपी के राश्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नडड़ा और राश्ट्रिय संगठन मंत्री वियल संतोष शामिल होने वाले हैं और तीनों नेता राय पूर पहुंच चुके हैं दो बज़े ये बेहत म पूर्ण की बैठक होने जा रही है तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं और कुछी पलों में यहां से निताओं का काफिला भी गुजड़ेगा तो केंद्रे ग्री मंत्री अमिश्या बीजेपी के राष्ट्री अध्यक्षी जेपी नडड़ा राय पर पहुंच चुके हैं इसके अलाबा राष्ट्रे संगठन मंत्री बीयल संतोष भी राय पर पहुंच गए हैं और बीजेपी कोर ग्रुप की बड़ी बैठक बेहद महत्मूर बैठक और इसमें नाकिवल ये तीन राष्ट्री नेता बीजेपी के बड़े चेहरे बलकि 36 गड़ के जो बड़े चेहरे हैं बीजेपी से वो भी इस बैठक में महत्मूर चर्चा उनके साथ होने जा रही है नेत्रित्व की और चुकि दोजार अठारे में बीजेपी कुआसाथी परिणाम नहीं मिले बहुत जादा कहें तो दूरी कॉंग्रेस और बीजेपी के 20 सीटों को लेकर हो गई थी इस बार कोशिश यही है बीजेपी की हर हाल में वापसी हो हर हाल में 36 गर्विधांस सभा चुनाओ जीता जाए और उसी को लेकर लगातार ग्री मंत्रिय में श्या के 36 गर दौरे हो रहे हैं लगातार वो 36 गर आ रहे हैं बैठकें भी कर रहे हैं पार्टी के पदादिकारियों से नेताओं से कारिकरताओं के साथ भी लगातार अगर हम कहें तो कोशिश हैं जारी हैं कारिकरता रिचार्च करने की कोशिश, सक्रिय करने की कोशिश काफी पहले से बीजेपी कर चुकी है और उसका अब असर भी 36 गड़ में नजर आ रहा है धीरे धीरे जो चुनावी अभियान है 36 गड़ में बीजेपी का वो रफतार पकरता हुआ दिख रहा है और हम कहें इसकी पीछे कोशिशें बीजेपी नेतरत्व की वो अब रंग लाती हुई नजर भी आ रही है और आज एक बार फिर केंद्रे ग्री मंत्री अमित शाह रायपूर पहुंच चुके हैं दो बजे बीजेपी कोर गुरुप की बैठक में शामिल होंगे ग्री मंत्री और इस बैठक में किवल ग्री मंत्री नहीं बलकि बीजेपी अधिक्ष जेपी नडड़ा राश्ट्रिम संगठन मंत्री बियल संतोश और 36 गड़ बीजेपी के बड़े नेता भी शामिल होने ज पूकस किया जाए 36 गड़ विधान सभा चुनाव में किन मुद्दों पर जादा जादा उनको उन पर चर्चा करनी है